हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज होगी है फर्स जुलाई और हम लोग सुर्वात करते हैं किर्केट के टॉप न्यूजों के साथ और अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेग तेंक यू अचली स्टार्ट करते हैं पहली और बड़ी न्यूजार यह सौथ अफरीकन क्रिकेट बोर्ट से तो आपको बता जे जो थ्रीटी लीग होने वाई थी सौथ अफरीका में 28 जुन को अब वो 28 जुन को नहीं होगी उसको और डिले कर दिया गया अब वो 18 जुलाई को होगी इसकी बड़ी वज़ा है को करोना वाईस तो आपको पता दे आज सौथ अफरीकन क्रिकेट बोर्ट के डिरेक्ट अंगेन इसमीड ने मीडिया से बात करते हुए बोला कि सौथ अफरीकन गवर्मेंट ने इस लीग को 28 जुन को कंड़क्ट करवाने की प्रिमिशन नहीं दिया क्योंकि सीयसे के कुछ स् और एक बड़ी वज़ा है 18 जुलाई को इस लीग को कंड़क्ट करवाने की क्योंकि उस दिन इसोन मंडेला का बड़े है जो कि सौथ अफरीका के पहले प्रेसिडेंट रह चुके और सौथ अफरीका में इस दे को नेसोन मंडेला इंटरनेशनल डे से मनाया जाता है दूसरी और बड़ी न्यूज आ रही है रविंदर जटेजा से लेटेड सौरी सर रविंदर जटेजा से लेटेड उन्हें विजडन मैगजी ने इंडियास मोस्ट वर्लेबल टेस्ट प्लेयर ऑफ दर 21 से नवाजा है आपको बता दें कि रविंदर जटेजा ने 49 टेस्ट में 35 केवरेज के साथ कर्यवन 2000 रन बनाए और वह ही 213 विकट लिया है 24 केवरेज के साथ जो ऑस्टेडिया के लेजेंड से इंड वान से भी ज़्यादा है तीसरी और बड़ी न्यूज़ आ रही है इंग्लेड क्रिकेट बोर से इंग्लेड क्रिकेट बोर ने अपकमिंग सेरी जो वेस्ट इंडिदेज के साथ होने वाली है उसमें कर्एंट कैपтеन जो रूट को हटा यूर्ट को बेन स्टोक्स को लेया तीन मैचों की टेस्ट सिरीज है जो 13 जुलाई को स्टार्ट होगी और 28 जुलाई को खतम होगी चौतर बड़ा न्यूज आ रहा है BCCI के तब से BCCI ने आज की मिल्टे में IPL के बारे में कोई डिसीजन नहीं लिया क्योंकि इसका बहुत बड़ा रिजन है कि ICC ने अभी तक T20 World Cup का स्टेडियूल रिरीज नहीं किया और आपको बता दे कि जब तक ICC T20 World Cup का स्टेडियूल रिरीज नहीं करता तब तक IPL कभी स्टेडियूल रिरीज नहीं होगा और सायद आज BCCI Vivo के स्पॉंसर्शिप पे भी ध्यान दे सकता है क्योंकि आज कल इंडिया में बॉयकॉर्ट चाइनीज मुवेंट बहुत तेजी से बढ़ रहा है अज जो भी BCCI Vivo से रिरेटेड डिसीजन लेगा आपको मेरे वीडियो के थूप पता चलेगा तो किर्पिया सब्सक्राइब कर दीजेगा आकड़ी हो सबसे बर इन्यूल आरिया सीलंका से बता दे कि शिलंकन गवर्णमेंट ने 2011 वर्ल्ड कॉप फिक्सिंग मामले में आज पहला कदम उठाए उन्होंने तब के चीफ सेलेक्टर अर्विन दी सिल्वा को कस्टेडी में लिया है और उनसे 6 गंटे तक पूछताच किया आपको बता दे कि एक्स स्पोर्ट मिनिस्टर अफ शिलंका ने ये एलिगेशन लगाया था कि वर्ल्ल कॉप फाइनल फिक्स था जेए शिलंकान गवर्मेंट ने फॉर्मल कैफटन को कस्टेडी में लेकि उनसे पूछताच किया देखते हैं कि आगे के अपडेट्स क्या आता है जो भी अपडेट्स होंगे आपको मेरी वीडियो के तूप पता चलने